मैं इसको बीट रूट म कर लेंगे? मैं इसको अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया है अब मैं इसका जूस निकालके अलग कर लूँगे इस छन्नी की हल्प से मैं इसके जूस को अलग कर लूँगी अच्छी तरह से आप देख सकते हैं इसमें जूस अलग हो रहे हैं इसको मैं अच्छी तरह से और अच्छी से जूस सारे अलग कर लूँगी आप देख सकते हो यह जूस पूरी तरह से निकल के रेडी हो चुका है अब मैं इस बॉल में वैसलीन को निकाल के अलग कर लूँगी आप देख सकते हो यह मैंने वैसलीन दिया अब इस वैसलीन में मैं जो बीट रूट का जूस मैंने निकाला था उसको मिक्स करूंगी इसको मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करूंगी अच्छे से यह इस तरह से अच्छे से मिक्स नहीं होगा इसलिए मैं इसको थोड़ा सा मेल्ट करूंगी मेल्ट करने के लिए मैं लूँगी थोड़े से कटोरी में थोड़ा हलका गरम पानी और इसके उपर मैं इस कटोरी को रख दूँगी बहुत ज़्यादा गरम पानी ने लेना है और धीरे धीरे इसको फिर मिक्स करना है तो आप यह देख सकते हैं अच्छी तरह से अब मेल्ट हो चुका है इसको मैं और अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी अब आप देख सकते हैं यह अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है तो मैं इसको कंटेनर में इसटोर करके रख लूँगी यह मेरे पास यह वैसलीन के डिक बी है इसमें मैं इसको अच्छी से श्टोर करके रख लेती हूं तो गाईज आप देख सकते हो मैंने इसको अच्छे से इसमें स्टोर कर लिया है अब मैं इसको फ्रीज में रख दूंगी ताकि यह अच्छी तरश से सेट हो जाए और इजी टू अपलाई हो तो इसको मैं अभी फ्रीज में जाके रख देती हूँ तो गाईज फ्रीज से निकालने के बाद आप इसको इसली अपने लिप पे अपलाई कर सकते हो और इसको श्टोर करके रख सकते हो तो इसको इस वीडियो देन गिपस अ थाम्स अप और अलसो सब्सक्राइब तो मैं चैनल फोर मोर सच नेचुरल रेमेडीज फ्रम में see you in my next video till then bye bye take care have a good day